देखिए, यूथ का इश्यूज़ तो अब बिल्कुल गौण होते जा रहे हैं। आज देखता हूँ चुनाव में जो चुनाव के मुद्दे रह गए हैं वो हिंदू मुस्लिम पे अटक गए हैं। मैं अगर अपने यूथ की बात करूँ तो आज देश का उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में बात करूँ तो उत्तराखंड के बहुत सारे युवा आज भी बेरोज़गार हैं। लेकिन चुनाव आते आते वो बेरोज़गारी के जो मुद्दे हैं, चाहे वो महंगाई के मुद्दे हैं, चाहे तमाम और मुद्दे हैं, वो गायब हो जाते हैं।
नमस्कार, आदाब, Newsclick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद। हम लोग भी उत्तराखंड के चुनाव विधानसभा चुनाव को कवर कर रहे हैं और इसमें अलग अलग वर्ग और समाज के जो लोग हैं उनकी क्या समस्याएं हैं, उनके क्या है मुद्दे जिन पर राजनीतिक बहस होनी चाहिए, या पिछली पाँच साल पाँच साल की सरकार ने उनके लिए क्या किया, भविष्य की सरकार से उनकी क्या है उम्मीदें, इसको लेकर हम चर्चा कर रहे हैं अलग अलग जगह। इसी क्रम में आज हम आए हैं Srinagar. Srinagar जो गढ़वाल क्षेत्र में एक सेंटर के तौर पे है, जहाँ पहाड़ के खासकर जो छात्र नौजवान हैं पढ़ाई करते हैं और वहाँ से वो लोग अभी नौकरियों की तैयारियाँ बाकी चीज़ों में लगे हुए हैं। तो इसी क्रम में हम Srinagar में जो गढ़वाल केंद्रीय विश्वविद्यालय है वहाँ आए हैं। यहाँ के छात्रों से बात करके समझने की कोशिश करेंगे जो उनकी पिछली पाँच साल की सरकार थी जिनसे उनकी क्या अपेक्षाएं थी, क्या वो पूरी हुई और भविष्य में आने वाली सरकार से उनकी क्या है उम्मीदें।
ऑनलाइन एजुकेशन जो है कि वो कितनी स्मार्टली तरीके से यहाँ पे लागू हो रही है। हम देख पा रहे हैं कि पिछले जो कोविड पेंडेमिक एरा था उसमें लगभग दो साल तक कैंपस बंद रहा और कहा कि दो साल तक कैंपस बंद है तो जो एजुकेशन है वो ऑनलाइन चलेगी, लेकिन वो जो एक्सपीरियंस था वो इतना ख़राब एक्सपीरियंस स्टूडेंट्स का रहा है, वो हम सिर्फ स्टूडेंट्स जान सकते हैं। और यहाँ जो प्रोफेसर्स हैं तो वो लोग समझते हैं कि शायद ऑनलाइन पढ़ाना ऑनलाइन पढ़ाना मतलब है कि हम स्टूडेंट्स को कितना कुछ दे रहे हैं ऑनलाइन पढ़ाने के बाद, लेकिन शायद उन्हें ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है कि ऑनलाइन एजुकेशन के लिए जो हमें एक बेसिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, हमें डिवाइसेस चाहिए, हमें अच्छा नेटवर्क एक्सेस चाहिए, वो बिल्कुल नहीं है। और ख़ास करके उत्तराखंड जैसे एरिया में तो ये हम बिल्कुल कह ही नहीं सकते कि जो ऑनलाइन एजुकेशन है वो बहुत ही सक्सेसफुली यहाँ पे रन कर सकते हैं। कई टीचर्स ऐसे हैं जिनको ऑपरेट करना नहीं आ रहा, उनको लिंक जनरेट करना नहीं आ रहा, वो बच्चे को कॉल करके पूछते हैं कि बेटा लिंक जनरेट करना है तो कैसे करूँ मैं, या फिर बेटा मैं मैं अपना माइक नहीं खोल पा रहा हूँ, बेटा मैं अपनी जो मेरा वीडियो है वो ऑन नहीं हो पा रहा है। ये सब चीज़ें पहले तो जो टेक्निकल जो नॉलेज होना चाहिए वो भी कई टीचर्स को नहीं है। और फिर ऊपर से ऑनलाइन ऑनलाइन है तो अब फिर एग्ज़ाम्स भी बोल रहे हैं कि प्रमोशन प्रमोशन दो साल से लगभग सब प्रमोट हुए जा रहे हैं। और जो प्रमोशन का जो बेस है वो है असाइनमेंट, और असाइनमेंट की पता नहीं क्या तो मार्किंग स्कीम है कि जो बच्चे ने कंटेंट लिखा हुआ है वो नहीं देखना, उनको ये देखना है कि किसने फूल पत्ती बना रखी है, किसने प्रिंटेड पेजेस में लिखा है।
वैसे दो साल तो हमें हो गए हैं, पर अभी तक हमने कॉलेज एक महीने खुला बस, बाकी तो सारे ऑनलाइन ही चला। और ऑनलाइन का पता तो सबको ही है कि जैसे कि नेट चलता है नहीं, और नेट नहीं चलता तो क्या होता है कि थोड़ी हम ज्वाइन करते हैं, उसके बाद सर की आवाज़ वहाँ आती नहीं है, फिर एक दो बातें हम सुनते हैं और फिर क्या होता है कि बीच बीच के अक्सर कोई गायब हो जाता है, फिर हमें समझ नहीं आता कि सर ने क्या बोला, ये हमें फिर हमें दिक्कत आ जाती है। फिर इस प्रकार की समस्याएँ हमें यहाँ देखने को मिली।
अब जो लोग अभी ऑनलाइन एजुकेशन इन लोगों ने कर दिया, बाकी पहले समस्याएं जो थी वो तो थी, उससे हम लोगों को अब आदत हो चुकी है, हमें फ़र्क नहीं पड़ता है अब कि कितना हम लोगों को प्रॉब्लम झेलना पड़ रहा है। लेकिन हाँ, जो नया स्टूडेंट आता है उसे लगता है कि यहाँ लाइब्रेरी में बुक्स नहीं है, रीडिंग रूम का टाइम आपका आ, ये आठ बजे जो था शाम के आठ बजे, पाँच बजे बंद हो जाया करती थी। अब लेफ़्ट ने फिर इस पर मूवमेंट करके उसको आठ बजे किया शाम के। तो वो जो दिल्ली और बाहरी जो ऐसी जगहों से आते हैं जहाँ लोग रात रात भर भी पढ़ के बैठते हैं, तो उन लोगों को यहाँ थोड़ा अजीब लगता है, हम लोगों को नहीं लगता, हमारे लिए एक आम जीवन का हिस्सा हुआ करता है। फिर हाँ, ट्वेंटी फोर सेवन लाइब्रेरी यहाँ नहीं है, वो हमारे लिए एक सपना है जो हम वैसे देख रहे हैं कि हमारी गैरसैंण राजधानी होगी, वैसे हम ये भी सपना देखते हैं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन होती होगी लाइब्रेरी, लेकिन संभव हमें लगता नहीं कि यहाँ होने हो पाएगा।
24/7 लाइब्रेरी।
बाकी यहाँ बाहर से जो गर्ल्स आती हैं उनको लगता है कि यहाँ के जो हॉस्टल्स चौबीस घंटे हम लोगों के लिए खुले रहेंगे, लेकिन हॉस्टल में, गर्ल्स हॉस्टल में खासकर छः बजे ताला जड़ जाता है। छः बजे बाद गर्ल्स हॉस्टल के ना आप अंदर जा सकते हैं ना आप बाहर जा सकते हैं, और ये शायद एक कैद से कम नहीं है।
कैंपस की मेन समस्या है कि यहाँ जैसे कि हम भी पढ़े हैं, यहाँ रिजल्ट आउट बहुत पेंडिंग में रहता है रिजल्ट। मतलब जैसे रिजल्ट आया, बच्चा का बीएससी हो गया, रिजल्ट आ रहा उसका बीएससी पास आउट होने के बाद वन ईयर्स लेट, मतलब जब उसका एडमिशन का टाइम होता है उस टाइम तक उसका रिजल्ट ही नहीं ओपन होता, चाहे बैक का हो चाहे मेन रिजल्ट हो। और यहाँ की क्रीड़ा चाहे खेल कूद का वो देखें तो यहाँ पे ज़्यादातर नोटिस बोर्ड लगते हैं, नोटिस बोर्ड ऑनलाइन देखने पड़ते हैं, नोटिस आया नहीं आया। पर जिस टाइम ऑफलाइन था उस टाइम किसी भी छात्र तक पूरी जानकारियाँ नहीं मिलती थी कि सूचना क्या है, मतलब कहाँ अब कौन सी प्रतियोगिता होगी, किस तरीके से होगी, इसकी कोई सूचना नहीं है।
जिस हिसाब से मैं एक छोटे से गांव से निकल आए के आई थी कि हाँ Srinagar शहर में जा रही हूँ, बड़े यूनिवर्सिटी में जा रही हूँ, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जा रही हूँ, वहाँ पढ़ने का अच्छा माहौल का सारी फैसिलिटी मिलेगी, क्योंकि हमारे एरिया में थराली में एक डिग्री कॉलेज है, तलवाड़ी डिग्री कॉलेज है। मैंने उसको इसलिए नहीं चुना क्योंकि वहाँ पे पढ़ाई अच्छी नहीं होती, फैसिलिटी अच्छी नहीं होती है, और जो कि मेरे को आधे घंटे में मेरे मतलब मेरा जो ये मतलब मेरे को अच्छा मिल जाता था। अगर मैं वहीं पे रहती, मेरे पेरेंट्स लोग वहीं पे रहते तो साथ में सब कवर हो जाता। यहाँ मेरे को अकेला रहना पड़ा, लेकिन दो साल का जो एक्सपीरियंस है मेरे को नहीं लगता कि मुझे एक भी परसेंट यहाँ पे फ़ायदा हुआ होगा।
ऐसा क्यों लगता है आपको फ़ायदा नहीं हुआ?
अब यहाँ देखो, जैसे हमारा थराली में था, मैं जी जी I C Tharali Chamoli की पढ़ के आई हूँ, वहाँ पे टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के लिए प्रैक्टिकल क्लासेस नहीं थी और स्टूडेंट टीचर तो थे बट प्रैक्टिकल क्लासेस का हमारा कुछ नहीं था, मतलब हमें कुछ भी पता नहीं, जीरो परसेंट नॉलेज है। मैंने कहा यहाँ पे आऊँगी तो यहाँ पे बीएससी का जो मेरा लेवल है अच्छा सुधर जाएगा, लेकिन यहाँ मैंने एक साल मैंने ऑनलाइन मोड पे क्लासेस अटेंड की और सेकंड साल भी हमारा ये दिसंबर में लास्ट एक मंथ खुला, उसमें उसके बीच जो ये दो साल का बीच है ना, सबसे पहले इंटरेस्ट मर चुका है।
यहाँ पर सबसे बड़ी रिसर्च को एज ए रिसर्च स्कॉलर यहाँ पे जो समस्याएं हैं कि यहाँ पर एक रिसर्च का माहौल जैसा नहीं लगता है, क्योंकि जो रिसर्च स्कॉलर हैं उनका जो मूल, जो मुख्य काम होता है वो काम तो उतना नहीं कर पाते हैं, अदर विभाग के जो काम है वो सब काम करने पड़ते हैं एक रिसर्च स्कॉलर को, क्योंकि यहाँ पर एक्चुअल में फैकल्टी की कमी बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
आप अपने ही विभाग में देख लीजिए, वहाँ पर सोशल वर्क डिपार्टमेंट में अभी एक भी फैकल्टी नहीं है, तो सारा कुछ या तो गेस्ट के हवाले कर दिया गया या रिसर्च स्कॉलर के हवाले कर दिया गया। ये मुख्य समस्या यहाँ पे फैकल्टी की लगती है मुझे। अब बाकी
मतलब फैकल्टी कमी कारण स्कॉलर्स को क्या पढ़ाना पड़ता है क्लासरूम में जाके आप लोगों को?
इस, इस, इसको हाँ, स्कॉलर्स को भी पढ़ाना पड़ता है, बाकी अदर काम भी कभी-कभी देखने पड़ते हैं, जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव काम जो होते हैं, क्योंकि अगर विभाग में फैकल्टी है नहीं तो सारा काम उन्हीं के द्वारा किया जाता है, जहाँ जहाँ भी फैकल्टी नहीं है तो इससे जो उनका मुख्य रिसर्च का काम है वो काम प्रभावित होता है।
कैसे, जैसे?
आज की डेट में हमें जो दिक्कत आ रही है वो यही है कि लाइब्रेरी जो है बंद है। अब जो रिसर्च करने वाले हैं तो रिसर्च जो है बगैर लाइब्रेरी के उनके लिए काफ़ी मुश्किल है। कोई अपने रूम में बैठकर रिसर्च कर रहा है, कोई हॉस्टल में बंद है, वहाँ पर बंद इन द सेंस कि वहाँ पर बैठ के ही कर रहे हैं, उनको कोई जो सोर्सेज चाहिए होते हैं। लाइब्रेरी एक ऐसा एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, एक ऐसी जगह है जो यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है, जिसे हम सोल भी कहते हैं एक यूनिवर्सिटी की। तो उस सोल के बगैर एक छात्र भी कुछ नहीं कर सकता। कि वो दौर निकल गया जब एक कंप्लीट लॉकडाउन की ज़रूरत थी, आज वो ज़रूरत नहीं रही है। आज हम अगर हमको बंद भी रखना है तो हमें खोलना भी है, हमने आगे भी बढ़ना है, तो आगे बढ़ना है तो उसके लिए आ, ये मैं प्रशासन से रिक्वेस्ट करूँगा कि इस चीज़ को खोला जाए। हाँ, लिमिट्स का डिसाइड की जाए, लेकिन बंद ना रखा जाए, क्योंकि बंद रखना किसी चीज़ का वो कोई सोल्यूशन नहीं होता। और मैं चाहूँगा ये खुले ताकि जो जितने भी छात्र हैं वो यहाँ आकर अपनी पढ़ाई कर सके, चाहे वो कोई रिसर्च करने वाला हो, चाहे कोई और और छोटी जो क्लासेस में जो पढ़ते हैं, ग्रेजुएशन कर रहा है कोई, कुछ भी कोर्स कर रहा है।
यूनिवर्सिटी में सब काम ठीक हो रहा है भाई, एक पढ़ाई ठीक नहीं हो रही। उत्तराखंड में सब हॉस्पिटल ठीक ठाक चल रहे भाई, एक ही काम ठीक नहीं हो रहा, इलाज जिसके लिए वो बने। हम आपके से कहते हैं अगर शिक्षक शिकागो का भी का भी है और वो पढ़ा रहा है आपको तो आपके समाज का भला है, लेकिन एक गधा शिक्षक पढ़ा रहा है, पूरा समाज खत्म है फिर। और यहाँ क्या है, ये जो कास्टिज्म फास्टिज्म की राजनीति चलती है उसका बोलबाला है यहाँ, और क्या होना। मतलब आपने बीए करा नहीं है, आप एमए कर गए, आपने बीए भी नहीं करा, एमए भी करे, आप पीएचडी हो गए, मंत्री हो गए, संतरी हो गए, ये हालम है इस।
देखिए, यूथ का इश्यूज तो अब बिल्कुल गौण होते जा रहे हैं। आज देखता हूँ चुनाव में जो चुनाव के मुद्दे रह गए हैं वो हिंदू मुस्लिम पे अटक गए हैं। मैं अगर अपने यूथ की बात करूँ तो आज देश का, उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में बात करूँ तो उत्तराखंड के बहुत सारे युवा आज भी बेरोज़गार हैं। लेकिन चुनाव आते आते वो बेरोज़गारी के जो मुद्दे हैं, चाहे वो महंगाई के मुद्दे हैं, चाहे तमाम और मुद्दे हैं, वो गायब हो जाते हैं और मुद्दे कहीं ना कहीं फिर हिंदू मुस्लिम ब्राह्मण एससी पर आके रुक जाते हैं। ये बहुत दुर्भाग्य की बात है कि हमारे उत्तराखंड जैसे पहाड़ी राज्य में, जहां आज युवाओं का योगदान ज़्यादा होना चाहिए था कि इसमें कि वो बेरोज़गार हैं और वो बेरोज़गारी से लड़ें, लेकिन कहीं ना कहीं युवा परेशान है और युवा लड़ नहीं पा रहे खुद से। युवा के अंदर सोच नहीं डेवलप हो पा रही है उस हिसाब से कि वो सोच डेवलप करे और लड़े कि हम बेरोज़गार हैं। आज युवा कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम के चक्कर में लगा हुआ है अधिकांश।
एजेंडाज तो लगभग सारी पार्टी के सेम रहते हैं। सब लोग कहते हैं कि जो <clears throat> मूलभूत सुविधाएं हैं गांव की वो हम प्रोवाइड करवाएंगे, इतने इतने तक का हम इंश्योरेंस फ्री देंगे, और जो शिक्षा है और जो बिजली पानी ये सब चीज़ें सभी कहते हैं। लेकिन अब तो मतलब लोग हैं वो वो अब वो भरोसा ही नहीं करते हैं। अब लोग भी ऐसा बोलते हैं कि ये पार्टी तो पिछली बार भी इसके एजेंडा में ये सब था और इसने कुछ करा नहीं, और इस बार ये जो पार्टी है आप शायद ये भी नहीं करेगी, क्योंकि सबके एजेंडाज लगभग सेम रहते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन वो जो काम है वो खाली हमको कागज़ों में दिखता है। घोषणाएं हो जाती है, घोषणाएं तो बहुत सारी हो जाती हैं, लेकिन वो जो एक्चुअल ग्राउंड लेवल पर काम है वो नहीं दिखता है। अब जैसे मैं हेल्थ सेक्टर की बात करूं तो आरबीआई ने एक रिपोर्ट निकाली थी और आरबीआई ने उसमें ये कहा था कि जितने भी हिमालयी राज्य हैं उनमें से जो सबसे कम खर्चा स्वास्थ्य पर करा है उनमें है उत्तराखंड। 1.1% लगभग है वो, जीडीपी का 1.1%। और ये चीज़ हम देख भी सकते हैं क्योंकि यहाँ पर अगर हम हॉस्पिटल्स की बात करें तो कई तो गांव ऐसे हैं जहाँ पे तो प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स भी नहीं है, और कहीं अगर हैं तो वहाँ पे दवाइयाँ नहीं है, दवाइयाँ हैं तो डॉक्टर्स नहीं है, डॉक्टर्स यहाँ पे आना नहीं चाहते क्योंकि उनके लिए यहाँ पे जो निजी सुविधाएं हैं वो उपलब्ध नहीं है।
यहाँ देखो हमारा गांव है जो, जब हम पैदा ही नहीं हुई थी, जब मैं पैदा ही नहीं हुई थी तब से बोल रहे कि रोड आएगी रोड आएगी, आज तक लगा लो इतने सालों से एक रोड भी नहीं आई हमारे गांव में। क्योंकि जबकि हमारे गांव के इतने नेता वेता जो भी है ना, खुद ही प्रयास नहीं कर रहे अपने गांव में रोड लाने के लिए।
जैसे सरकारें पहले बोलते हैं हम ये करेंगे वो करेंगे, पर ऐसा कुछ होता ही नहीं। जैसे पिछली साल, पिछले क्या हाँ पिछले साल ऐसा हुआ था कि हर घर जल हर घर नल वाला हुआ था, तो हमारे गांव में तो ऐसी सुविधाएं कोई आए कुछ मतलब हुआ ही नहीं, क्योंकि अभी भी हम बहुत दूर जाना पड़ता है पानी लेने के लिए और मतलब कम से कम एक किलो दो किलोमीटर हमें पानी लेने जाना पड़ता है और पानी की कोई सुविधा नहीं है। और गांव में जैसे हॉस्पिटल हॉस्पिटल हमारा गैरसैंण कम से कम तीस किलोमीटर आगे गैरसैंण है, तो वहाँ हॉस्पिटल है, वहाँ जाना पड़ता है। तो वहाँ भी ऐसा है कि मतलब वहाँ सिर्फ नाम का हॉस्पिटल है, लेकिन वहाँ जो वहाँ डॉक्टर वगैरह लोग हैं वो कुछ ज़्यादा वो कर नहीं पाते हैं। जैसे बहुत सारे हमारे औरतें हैं उनकी डेथ हो जाती है वहाँ जाते जाते, और फिर वो वहाँ बोलते हैं कि थोड़ा देर रुको, और रुकने से उसका जब ज़्यादा ही होता तब बोलते हो कि आप बाहर चले जाओ, और फिर बाहर जाते जाते वो यहाँ Srinagar आते आते वो मर जाते हैं। ऐसे बहुत सारे केसेस हमने देखे हैं।
अभी हमने गढ़वाल विश्वविद्यालय के छात्रों से बात करके समझने की कोशिश करी इस पूरे इलाके में क्या है समस्याएं जिनको लेकर वो लोग आने वाले समय में मतदान करने जा रहे हैं और उनके इलाकों से अन्य इतर उनके जो युवा और नौजवान से जुड़े सवाल हैं उन पर उनकी राय क्या है। इस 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 बातचीत में हमको समझ में आया छात्र जहां अपने लिए चिंतित हैं, जो उनके अपने मुद्दे हॉस्टल्स और बाकी चीज़ों को लेकर, उसके साथ साथ राज्य में जिस तरह से स्वास्थ्य और शिक्षा की बदहाली है उसको लेकर भी चिंतित हैं। वो चाहते हैं राजनीतिक दल, राजनीतिक दल इन मुद्दों को अपने भविष्य के कार्यक्रमों में शामिल करें और इस, इसी आधार पर वो चुनाव लड़ें।